हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? होप सो अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो एक बार फिर से स्वागत है मैथ्स बाय राजेश जांगड़ा पे। आज का हमारा टॉपिक है evaluation of right hand and left hand limits. आज हम right hand और left hand limit निकालना सीखेंगे। तो बात करेंगे अभी तक हम क्या कर रहे थे। अभी तक भी हम निकाल रहे थे, लेकिन वो प्रोसीजर अलग था, मतलब अलग तरीके से निकाल रहे थे। मतलब क्या है इस चीज़ का मतलब समझिए ध्यान से कि जब मैं आपको बोलता था limit x tends to two x square find out कीजिए, तो आप क्या करते हैं? सर हमने सीखा है कि टू को मैंने डायरेक्टली लिखा, टू टू जा फोर होता है, योर आंसर इज फोर। ठीक है, इसका मतलब क्या है? इस चीज़ का मतलब क्या था अभी तक? इस चीज़ का मतलब ये था कि अगर मैं एक्स स्क्वायर का ग्राफ बनाऊं तो this be something like that. ठीक है, मान लो टू कहीं यहाँ है मेरा, ठीक है, and this value is for two is four. यानी इसका कहने का मतलब क्या था कि मैं टू से लेफ्ट हैंड की तरफ से, यानी टू जैसे जैसे मेरी एक्स की वैल्यू टू की तरफ जाएगी, टू की तरफ कहां से? लेफ्ट से, लेफ्ट साइड से, मींस वैल्यूज कैसी 1.9, 1.99, 1.999, ऐसे वैल्यूज ये हम इनिशियल लेक्चर में समझ चुके हैं। तो मेरे फंक्शन की वैल्यू कहाँ जाएगी सर? ये नॉर्मली फोर की तरफ ही बढ़ती चली जाएगी। आप पुट करके देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, दिस 3.61, 3.81 हो जाएगा, 41 एंड सो ऑन, इस टाइप का कुछ वैल्यूज आएगा। मतलब अल्टीमेटली ये वैल्यूज किसकी तरफ जाएगी? फोर की तरफ जाएगी। सिमिलरली अगर मैं इसके राइट से आऊँ, ठीक है, यानी टू की वैल्यू कैसे लेता हूँ, 2.01, 2.001, इस तरह से। लेफ्ट से किस तरफ आ रहा हूँ मैं, सॉरी राइट से किस तरफ आ रहा हूँ, टू की तरफ आ रहा हूँ फिर से, तो भी ये वैल्यू कहाँ जाती है, फोर की तरफ ही जाती है। ठीक है, तो अभी तक मैं क्या कर रहा था, मैं डायरेक्टली ऐसे निकाल रहा था। तो इसको निकालने का मतलब ही यही है कि limit x tends to two negative, two negative means मैं बात कर रहा हूं left hand limit की। left hand limit को ऐसे लिखते हैं, the same function x square और limit x tends to two positive of x square, this means right hand limit, ये दोनों किसके इक्वल थी मेरी, फोर के इक्वल थी। ठीक है, ये निकालने का मतलब फोर का मतलब है, मैं बोल रहा हूं कि मेरी left hand limit, यानी मैं कोई भी कोई भी फंक्शन है जिसपे मुझे कोई भी पॉइंट पे लिमिट निकालनी है, उसके मैं चाहे लेफ्ट से जाऊं चाहे राइट से जाऊं, मेरी वैल्यू क्या आएगी, फोर। तो इसको लिख, ये लिखने का मतलब ही मेरा ये है। सो ये दोनों बातें क्या है, सेम है कि आप लेफ्ट से जाइए चाहे राइट से जाइए, अगेन you get this. ठीक है, पहली चीज समझ में आ गई। So left hand limit, this is right hand limit. एक बार फिर से हम सीख गए कि किसी फंक्शन की लेफ्ट हैंड और right hand limit को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो left hand limit लिखते हैं हम, लिमिट एक्स टेंड्स टू कोई फंक्शन, लेट बी इज कोई भी पॉइंट है a negative f of x, this is your left hand limit. Similarly limit x tends to a positive f of x means this is your This is your right hand limit, ठीक है। और ये दोनों जहां जाती है उसको बोलते हैं। अब कुछ बच्चों के दिमाग में आएगा सर जरूरी है कि हमेशा ये इक्वल हो, जैसे यहाँ पे मुझे मिल रहा था, बस यही चीज़ मेन पॉइंट है। अभी तक ऐसा ही हो रहा था कि ये दोनों इक्वल ही थी, अब भी ऐसा होगा, ऐसा नहीं होगा कि हमेशा इक्वल ना मिले, बट ऐसा भी तो पॉसिबल है ना कि इक्वल ना मिले, ये सुनो बिल्कुल हो सकता है, ठीक है। तो अगर ऐसा मुझे मिल जाए कि लिमिट, और मैं सिंपल लिख देता हूँ, चलो left hand limit जो है वो right hand limit के इक्वल नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, कोई भी फंक्शन जिसके लिए ऐसा होगा उसके लिए हम बोलेंगे limit does not exist, limits does not exist, that's it. ये चीज़ें ध्यान रखें कि अगर मेरी left hand limit और right hand limit इक्वल होती है तभी मैं बोलता हूँ कि इसकी लिमिट एग्जिस्ट करती है। जैसे मैंने यहाँ बोला कि मैं चाहे लेफ्ट से जाऊँ चाहे मैं राइट से जाऊँ, मुझे अल्टीमेटली कहाँ पहुँच रहा हूँ, फोर पे पहुँच रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे फंक्शंस हो सकते हैं जहाँ पे ऐसा होगा तो वहाँ पे मेरी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आज हम करने वाले हैं जहाँ पे लिमिट एग्जिस्ट ही नहीं करेगी। दूसरी बात, जैसे मैंने इस फंक्शन के लिए निकाल दिया, डायरेक्टली लिमिट निकाल दी, ठीक है, लेकिन क्या हमेशा ऐसा जरूरी है? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सिंपल सा लूं कि limit x tends to zero mod of x मैंने दिया, इसके बारे में बताइए, इसके लिमिट, मुझे लिमिट निकालनी है, फंक्शन क्या है मेरे पास, मोड एक्स है, x tends to zero. <clears throat> अब इसकी लिमिट बताइए मैं कैसे निकालूं, ठीक है। सो अब मुझे बताइए कि मैं इसकी लिमिट कैसे निकालूंगा और कहां जाएगी इसकी लिमिट, ठीक है। तो इन जनरल हम क्या कर रहे थे भाई, एक्स टू को जा रहा है, टू रख दिया, फोर मिल गया डायरेक्टली। बट यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि मोड ऑफ एक्स जो है इसकी डेफिनेशन चेंज हो रही है मेरी कहाँ पे, जिस पॉइंट पे आप निकाल रहे हो, यस और नो? यस, क्योंकि मुझे पता है कि कोई भी function f x is equal to अगर मुझे गिवन है मोड ऑफ एक्स, तो एफ एक्स क्या होगा सर, सिर्फ एक्स होगा जब एक्स की value greater than equal to zero होगी, और व्हेन एक्स इज लेस, जब एक्स नेगेटिव हो जाएगा तो ये क्या आ जाएगा, माइनस एक्स। सो इस फंक्शन को मैं ऐसे डिफाइन कर सकता हूं। मतलब क्या है कि भाई जीरो पे इस फंक्शन की डेफिनेशन चेंज हो रही है, मे बी हो सकता है लिमिट एग्जिस्ट करे या ना करे, डजेंट मैटर, बट नाउ इसकी डेफिनेशन चेंज हो रही है, ठीक है। अगर डेफिनेशन चेंज हो रही है तो मैं डायरेक्टली ये प्रोसीजर नहीं कर सकता इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, पहली बात तो ये क्लियर, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे, ठीक है, उसका तरीका भी सीखेंगे। तो एक तरीका तो मैंने आपको ये बता दिया, ऐसे भी कर सकते हैं। दूसरा एक जनरल तरीका होगा जो हर क्वेश्चन के लिए वैलिड होगा, ठीक है, वो भी करेंगे। लेकिन पहले अगर मैं इसको समझूं तो इसका मतलब क्या है, इसकी लिमिट निकालने का मतलब है इस फंक्शन की वैल्यू जब ये जीरो से बड़ा होगा तो दिस इज द डेफिनेशन। तो अगर मैं इस फंक्शन के लिए मैं आपको बोलूं कि मेरी left hand limit क्या होगी, left hand limit का क्या मतलब है, जब x की वैल्यू जहां पे आप लिमिट निकाल रहे हो उसके लेफ्ट में होगी, मतलब उससे छोटी होगी। लेफ्ट का मतलब नंबर लाइन पे यहां जीरो है तो जीरो के लेफ्ट में क्या होता है सर, नेगेटिव नंबर्स, मतलब छोटा। So means left hand limit means limit x tends to जब ये क्या होगा जीरो नेगेटिव की तरफ होगा तो मेरे फंक्शन की वैल्यू क्या होगी सर, ये होगा माइनस का एक्स।
ठीक है, तो अभी इसका प्रोसीजर बताऊंगा, एक बार मैं जस्ट समझा रहा हूं। अब ये जीरो की तरफ जा रहा है नेगेटिव साइड से, यहां से जीरो की तरफ जा रहा है, ठीक है, मतलब minus zero point zero zero one इस टाइप का कुछ नंबर है सर, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये माइनस ये माइनस अल्टीमेटली ये कहाँ जाएगा सर, जीरो की तरफ ही जाएगा। सिमिलरली निकालने का तरीका सिर्फ limit x tends to zero positive की तरफ जाएगा, so this become your plus का एक्स नाउ, और जीरो जाएगा तो ये जीरो की तरफ ही जाएगा, क्योंकि मुझे zero point zero zero one लिखने में इंटरेस्ट नहीं है, मुझे बताना है कि कहाँ जा रही है, तो ultimately this is goes to zero, that's it, ठीक है। मीन्स यहाँ से left hand और right hand limit दोनों इक्वल टू जीरो है, तो अब मैं इसको लिख सकता हूँ कि this is equal to zero, but इसको करने का प्रोसीजर ऐसे चेंज हो गया कि मुझे left hand limit अलग से देखनी पड़ी, right hand limit अलग से देखनी पड़ी इस क्वेश्चन के लिए। Clear, that's it, hope so clear. So अब एक काम करते हैं, हमारे पास क्वेश्चन किस टाइप के मिलेंगे। पहली बात तो अलग अलग लिमिट निकालनी है और मुझे पता करना है लिमिट एग्जिस्ट करती है कि नहीं कर सकती। अब कुछ क्वेश्चन ऐसे मिल सकते हैं जहां पे आपको स्पेशली पूछा जाए कि left hand limit क्या होगी या right hand limit क्या होगी, ठीक है। लिमिट एग्जिस्ट करने का मतलब है left hand limit जो है वो right hand limit के इक्वल होनी चाहिए, तभी लिमिट एग्जिस्ट करेगी। क्या होना चाहिए, एक तो left hand limit इंडिविजुअली और right hand limit इंडिविजुअली क्या करनी चाहिए, एग्जिस्ट करनी चाहिए। पहले तो क्या करनी चाहिए, एग्जिस्ट करनी चाहिए और इक्वल भी होनी चाहिए, एग्जिस्ट करनी चाहिए और इक्वल भी होनी चाहिए, तब मैं बोलता हूं कि मेरी लिमिट एग्जिस्ट करती है। लिमिट एग्जिस्ट कब करेगी, जब left hand limit is equal to right hand limit, और ये दोनों क्या करनी चाहिए, ये दोनों भी एग्जिस्ट करनी चाहिए पहले तो, ठीक है। पता लगा एग्जिस्ट, left hand limit निकल ही नहीं रही, ठीक है, या right hand limit नहीं निकल रही, ठीक है, तो वहां तो लिमिट का सवाल ही नहीं उठेगा फिर। <clears throat> चीजें क्लियर? <clears throat> देखो बाकी क्वेश्चंस करेंगे तो समझ में आएगा। अब ये वाला जो क्वेश्चन मैंने आपको करवाया, दिस इज your first question of exercise 13.6। तो अब ऐसे क्वेश्चंस में एक तो तरीका मैंने आपको बता दिया कि मैं इसको रीडिफाइन कर लूँ और उससे कर सकता हूँ, और ये प्रोसीजर मुझे करना ही पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जहाँ पे डायरेक्टली इस फंक्शन को मैं ऐसे देने की बजाय जैसे मैंने सेकंड डिफाइन किया वैसे भी दे सकता हूँ। सो एक one of the process is this, the second process is, देखो अगर मुझे इसी फंक्शन की left hand limit निकालनी है, ठीक है, तो एक बार मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूँ कि 13.6 का फर्स्ट क्वेश्चन बोला है evaluate the following limits if they exist, अगर वो एग्जिस्ट करती है तो फाइंड आउट करो भाई, सीधी सी बात ही है। And the first question is this, limit x tends to zero mod of x, ठीक है, जीरो ही आया, आंसर जीरो ही आने वाला है, दैट्स इट। सो फर्स्ट हम निकालते हैं सर left hand limit, ठीक है। अब पहले right hand निकालो या left hand निकालो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। Left hand limit का मतलब है limit x tends to zero negative mod of x, ठीक है। और ये प्रोसीजर हर जगह लागू होगा जहां पे भी आप लेफ्ट हैंड या right hand limit की बात करते हो।
अब मैं ये पूछता हूं आपसे, limit x tends to zero negative का क्या मतलब है? इसका सीधा सा मतलब है सर, अगर जीरो मेरा ये है तो इसके जस्ट लेफ्ट की बात कर रहा हूं, यानी जीरो से थो-, थोड़ा सा नेग्लिजिबल नंबर कम कर दो, क्योंकि बहुत छोटे लेते हैं, जैसे minus zero point zero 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 one इस टाइप के कुछ नंबर होंगे। तो क्या एक काम कर सकता हूं मैं यहाँ पे कि मैं यहाँ पे सब्सटीट्यूट करूं एक्स को जीरो माइनस एच, ये सुनो, यस, जहां पे एच क्या होगा सर, एक नेग्लिजिबल सा नंबर होगा, ठीक है। So zero minus h means this is minus h, and जहां पे एच क्या होगा सर, टेंड्स टू जीरो, यानी एक्स एच नेग्लिजिबल के अराउंड होगा, मींस जीरो के इक्वल होगा, क्योंकि ऐसे ही नंबर्स लेते हैं limits में। So now change the limits, so this become your limit h tends to zero mod of x की जगह क्या रखना है सर, माइनस का एच। अब मुझे बताइए एच कुछ भी नंबर हो सकता है और कुछ भी हो सकता है, मतलब ये नहीं है कि एच को मैं मान के चलता हूं कि h is always greater than zero. क्यों? क्योंकि अगर ये ग्रेटर देन जीरो नहीं है, अगर मैं ये क्या ले रहा हूं, ग्रेटर देन जीरो नहीं ले रहा हूं, तो इसका मतलब जीरो में जब माइनस क्वांटिटी ऐड करोगे तो प्लस हो जाएगा ना, यानी right hand साइड में चला जाऊंगा मैं तो, ठीक है। तो एच हमेशा क्या रहता है, पॉजिटिव रहता है, means h is always greater than zero, ये ध्यान रखिए, ठीक है। सो नाउ एच पॉजिटिव है, ये माइनस है, तो mod of any function is positive always. So limit h tends to zero, मैं सिंपली इसको लिख सकता हूं that is h, yes और नो, यस सर। अब एच जीरो को जा रहा है तो एच कहाँ जाएगा सर, जीरो को जाएगा। It mean this is your left hand limit. बहुत आसान सा लग रहा है क्वेश्चन, आगे जब करेंगे थोड़ी डिफिकल्ट भी करेंगे, बस चीज़ों को समझो, समझ में आ गई तो फिर कोई दिक्कत नहीं है क्वेश्चन में। नेक्स्ट देखो, अगर मैं यहाँ से right hand limit निकाल देता हूँ तो वही limit x tends to right hand limit को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, zero positive, the function is mod x again. So now x को क्या सब्स्टिट्यूट करना है, zero plus h, means that is simply h. So this become limit h tends to zero, मैंने एच में चेंज करना है और मॉड ऑफ एक्स की जगह रखना है एच। मॉड ऑफ एक्स मतलब simply this limit h tends to zero, भाई एच तो पॉजिटिव है तो सिंपली एच, और ये भी कहाँ जाएगा सर, जीरो को। यानी यहाँ से मुझे क्या मिल रहा है सर, मेरी left hand limit भी जीरो की तरफ जा रही है, right hand limit भी जीरो की तरफ जा रही है। इसका मतलब left hand limit जो है वो इक्वल टू है right hand limit के, और दोनों किसके इक्वल है सर, जीरो के। इसका मतलब इस फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट करती है और वो किसके इक्वल है सर, जीरो के। That's it, clear, hope so clear है। That's your first question of this exercise. Next देखते हैं, चलो। Second one is limit x tends to zero one divide by mod of x given है मुझे। होप सो समझ में आया चीजें। सेम प्रोसीजर फॉलो करना है हर जगह पे, ठीक है, कुछ अलग करने की जरूरत नहीं है।
देखो एक और समझते हैं, limit x tends to 0 1 divide by mod of x, ये मुझे गिवन है। यस यस सेम वैसा ही क्वेश्चन है। सबसे पहले अगर मैं इसकी left hand limit निकालता हूँ तो क्या होगा सर? Left hand limit मतलब limit x tends to 0 negative, यानी 0 में से कुछ कम करना है मुझे, 1 डिवाइड बाय मोड एक्स मैंने एज इट इज रखा, ठीक है। एक तरीका मैंने पहले बताया था, इसको रीडिफाइन कर लो फिर निकालो, वैसे क्वेश्चंस भी हम करेंगे आगे, लेकिन पहले मैं डायरेक्टली इस तरीके से करवाता हूँ आपको सब्सटीट्यूट करके, ठीक है। सो, और एक जो आपने सब्सटीट्यूशन मेथड किया था ना, वो इसी का ही पार्ट है एक तरह से, ठीक है। मैं एक right hand मतलब लिमिट अगर एग्जिस्ट करती है तो आप left hand limit निकालो या right hand limit निकालो। वहाँ मैं आपको बोलता था कि भाई यहाँ जीरो प्लस एच रख लो या जीरो माइनस एच रख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्वेश्चन आंसर वही आएगा, क्योंकि दोनों लिमिट एग्जिस्ट करती है तभी तो लिमिट एग्जिस्ट करेगी, ठीक है। So that's why. So simply देखो इसको क्या करोगे, एक्स को सब्सटीट्यूट करोगे जीरो माइनस एच, ठीक है। एच नेग्लिजिबल क्वांटिटी है but it's greater than 0। So now h tends to क्या है, 0। So limit h tends to 0 1 divide by x की जगह क्या रखना है, 0 minus h, that is simply minus h. Again वही procedure, it mean this is 1 by h और limit x h tends to 0 as it is. अब मुझे बताइए एच जा रहा है 0 की तरफ, तो 1 बाय 0, ठीक है, ऊपर मेरे पास 1 है और नीचे मेरा डिनोमिनेटर जा रहा है 0 की तरफ जा रहा है, कहाँ जा रहा है, 0 की तरफ। और ध्यान देने वाली बात है ये 0 क्या है। अब अगर मैं इसको डायरेक्टली करता हूं तो आप कंफ्यूज होते हैं कि माइनस की तरफ है प्लस की तरफ है। अल्टीमेटली आपको पता लगा कि सर ये जीरो एच जो है जीरो से बड़ा है, कुछ हो जाए पॉजिटिव है, मीन्स जीरो प्लस की तरफ जा रहा है, इसका मतलब this goes to infinity. So it means this is your infinity. Clear? That's it. Right hand limit देखते हैं इसकी। So limit h sorry x tends to 0 positive now 1 divide by mod of x. Same procedure, x क्या होगा सर, मैं जीरो प्लस एच लूंगा मतलब एच लूंगा। So limit h tends to 0 1 divide by mod of h, mean this is simply limit h tends to 0 1 by h. तो again this goes to infinity. So मेरी left hand limit और right hand limit दोनों किसके इक्वल है सर, इन्फिनिटी के इक्वल है। इसका मतलब left hand limit is equal to right hand limit and both are equal to infinity. Means limit exist करती है और किसके इक्वल है, इन्फिनिटी के इक्वल है। That's it. Yes और नो? यस। ठीक है, ऐसे मैं बोलता हूं कि इन्फिनिटी का कुछ मतलब नहीं होता, इसका मतलब सीधा सा है कि ये दोनों ही, चाहे आप इस फंक्शन में लेफ्ट की से जाएं जीरो के या राइट से जाएं, दोनों ही तरफ मुझे बहुत बड़ी वैल्यू मिलने वाली है और वो भी पॉजिटिव, वो भी कैसी, positive. That's it. So this is your second part of this one. Next देखो थर्ड, अब आपको पता लगेगा कि लिमिट कब एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। The third one is Limit x tends to 2 mod of x minus 2 whole divide by x plus 2, ठीक है। अब इसको तो मैं डायरेक्टली करूँ ना, अगर रीडिफाइन करके करूँ तो बहुत आसान हो जाएगा, रीडिफाइन करके भी आसान रह जाएगा ये, ठीक है, और डायरेक्टली भी कर सकते हो जैसे हम कर रहे हैं एज यूजुअल, ठीक है। सो मैं दो, दोनों प्रोसीजर से ये वाला क्वेश्चन बता देता हूँ, देखो ध्यान से। सबसे पहले काम मैं left hand limit अगर निकालता हूँ इसकी, तो क्या होगा sir, limit x tends to 2 negative, ये left hand limit होगी, mod x minus two mod and x plus two. Next procedure क्या रहता है सर, x को जो भी जहां लिमिट जा रही है माइनस एच है तो माइनस एच कर दिया, जहां पे एच क्या होती है सर, नेग्लिजिबल क्वांटिटी, और we can see h tends to zero, zero की तरफ जा रहा होता है, that's it. So now limit change कर दो एच में, तो h tends to 0, mod of x की जगह क्या रखना है सर, टू माइनस एच, तो मैंने रखा टू माइनस एच, माइनस का टू मेरा एज इट इज मॉड, नीचे फिर से टू माइनस एच प्लस का टू, इससे ये कैंसिल आउट, सॉरी ये माइनस था क्या, प्लस टू, दिस इज, ये माइनस टू गिवन है, प्लस टू नहीं, sorry minus two and this and this get cancel out, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, limit h tends to 0, अब मतलब मोड ऑफ माइनस एच क्या होगा सर, सिंपली एच होगा, और नीचे क्या है सर, माइनस का एच है, h and h get cancel out, क्या बचा, माइनस का 1, so means this is equal to minus one. So मेरी left hand limit किसके इक्वल आई, माइनस वन के। सिमिलरली right hand limit निकालो, right hand limit मतलब limit x tends to 2 positive mod of x minus 2 divide by x plus 2, sorry x minus 2 not plus 2, sorry. So now again वही x is equal to क्या लेंगे हम, 2 प्लस एच लेंगे, जहां h कहां जा रहा होगा सर, 0 की तरफ जा रहा होगा। Limit h tends to 0, x की जगह रख दो, this is your 2 plus h minus 2 whole divide by this is 2 plus h minus 2, this and this get cancel out, this and this get cancel out, तो ऊपर क्या आया h, नीचे क्या आया h, h h cancel out, क्या बचा 1, और लिमिट रखोगे तो क्या आएगा आंसर 1। तो now your right hand limit is 1, left hand limit is minus one. अगर मैं आपसे पूछता हूं कि इस फंक्शन की left hand limit क्या होगी, मेरा आंसर होगा माइनस वन। मैं पूछता हूं इस फंक्शन की right hand limit क्या होगी, मेरा आंसर होगा 1। अब मैं पूछता हूं इसकी लिमिट क्या होगी, इसका आंसर क्या है, इसका आंसर क्या है, इसका आंसर क्या दोगे सर, कंफ्यूजन है क्योंकि लेफ्ट हैंड और right hand limit तो इक्वल नहीं है, कौन सी लिखूं, ठीक है। इट मीन्स मैं लिखूंगा डज नॉट एग्जिस्ट। आई बात समझ में? तो अगर यहां पे क्या मिल रहा था मुझे कि left hand limit जो है वो इक्वल नहीं है किसके, right hand limit के, तो देयरफॉर मैं बोल सकता हूं कि दिस फंक्शन, सॉरी, इस फंक्शन की लिमिट जो है एग्जिस्ट नहीं करती है। Clear? That's it, that's the first method to do it. Second one, जैसे मैंने आपको बताया मैं इसको रीडिफाइन करके कर सकता हूं। कैसे, ध्यान से देखो, ये हटा दूं, ठीक है, तो इसकी लिमिट क्या है, एग्जिस्ट नहीं करती है। अब रीडिफाइन करके देखो कैसे कर सकता हूं मैं इसको। अब मुझे पता है ये मॉड एक्स माइनस टू है सर, ये जीरो कहाँ होगा, जब एक्स की वैल्यू टू होगी, यस और नो? यस। तो मतलब अगर मैं बोलता हूं कि x is greater than equal to two, जब x टू से बड़ा होगा तो ये वैल्यू क्या रहेगी, पॉजिटिव। तो इसका मतलब मैं इसको सिंपल लिख सकता हूं limit x tends to two, और पॉजिटिव की बात करूंगा मैं, क्यों? क्योंकि मैं right hand limit की बात कर रहा हूं यहाँ पे, सिर्फ right hand limit डायरेक्टली निकाल रहा हूं। So this become your x minus two divide by x minus two, this and this get cancel out, directly क्या बचा मेरे पास, वन। तो जब x की वैल्यू टू से बड़ी होगी मतलब मैं right hand limit की बात करूंगा, so this is something like that. और जब x की वैल्यू क्या होगी सर, लेस देन टू होगी, मतलब आप इसको चाहो तो अलग से रीडिफाइन कर सकते हो इस फंक्शन को कि मेरा फंक्शन मैंने ये लिखा f x is equal to mod of x minus two divide by x minus two. तो पहले आप लिख सकते हो कि x जब टू से बड़ा या उसके इक्वल होगा तो एफ एक्स इज, भाई टू से बड़ा मतलब ये पॉजिटिव, तो इसका मतलब this is simply x minus two divide by x minus two, मतलब ये फंक्शन क्या बन गया सर, वन। और जब x टू से छोटा होगा तब क्या होगा सर, ये नेगेटिव होगा, means this is something like that minus of x minus two divide by x minus two, this and this get cancel out, this is minus one. So यानी इस फंक्शन को रीडिफाइन करके लिखता हूं, जब x की वैल्यू टू से बड़ी होगी तब तो ये वन होगा, और टू से जब छोटी होगी तो क्या होगा, माइनस वन होगा, सिंपल, दैट्स इट। सो यहां पे मुझे इतना करने की जरूरत नहीं, मैं सिंपली बोलूंगा। अब देखो इस फंक्शन को रीडिफाइन करके मैंने ऐसे लिख दिया, तो अगर मुझे यहां से left hand limit निकालनी है मान लो, ठीक है, तो मैं क्या बोलूंगा, limit x tends to two negative, भाई जब टू से छोटा होगा तो वैल्यू क्या है सर, इस फंक्शन की वैल्यू है माइनस वन, तो भाई कांस्टेंट फंक्शन लिमिट डायरेक्टली निकल जाएगी माइनस वन, यही left hand limit आई थी, दैट्स इट। और मैं अगर यहाँ पे limit x tends to two positive निकालूंगा तो टू पॉजिटिव के लिए फंक्शन की वैल्यू क्या है sir, one, so this is one. क्या दोनों इक्वल है? जी सर नहीं है, that's why limit does not exist, that's it. ठीक है, तो आप रीडिफाइन करके भी इन चीजों को कर सकते हो directly, no problem. Next question है आपका ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन पे बेस्ड। होप सो इसके बारे में आपको पता होगा, ठीक है, नहीं पता तो थोड़ा मैं एक बार पहले बता दूं। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को हम ऐसे डिनोट करते हैं, इसको हम बोल देते हैं बॉक्स एक्स भी बोल देते हैं, ठीक है, यानी इसके अंदर जो भी नंबर होगा, ठीक है, इसके अंदर जो भी नंबर होगा उसके ऊपर बॉक्स लगा दिया तो मीन्स मैं बोलूँगा ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सिंपल सा होता है, जिसे मैंने लिखा है वन पॉइंट टू का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, मतलब इसका आंसर क्या है, सिर्फ इंटीग्रल पार्ट बताना है मुझे। वन पॉइंट टू का इंटीग्रल पार्ट क्या है सर, वन है, बस दैट्स योर आंसर। ठीक है, मैंने बोला टू पॉइंट नाइन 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 एट, इसका इंटीग्रल पार्ट क्या है, ठीक है, तो अप्रोक्सीमेटली तो थ्री के इक्वल है, बट इसका इंटीग्रल पार्ट क्या है सर, मेरा टू ही है, तो two is your answer for this one. ठीक है, सिमिलरली एक सिंपल सी चीज मैं आपको बताऊं कि नंबर लाइन जो होती है मेरी, ठीक है, नंबर लाइन पे आप क्या क्या करना है, zero one sorry two, similarly minus one minus two, ऐसे आपके नंबर्स होते हैं कुछ भी, ठीक है।
सो जस्ट वन और टू के बीच में आप कोई भी नंबर लीजिए, ठीक है, वन और टू के बीच में कैसा नंबर होगा, वन पॉइंट समथिंग की फॉर्म में, तो इसका इंटीग्रल पार्ट हमेशा क्या मिलेगा आपको, वन मिलेगा। तो इस बात से मुझे एक चीज समझ में आती है कि इंटीग्रल पार्ट का मतलब है यहाँ जो भी नंबर होगा वो जिन दो नंबर्स के बीच में होगा, जिन दो नंबर्स के बीच में होगा उसका जो लेफ्ट पार्ट है that is your integral part for that number, that's simple, ठीक है। जैसे मैंने लिखा 5.78, इसका इंटीग्रल पार्ट क्या है सर, अभी किस किस के बीच में है सर, 5 और 6 के बीच में, तो इंटीग्रल पार्ट क्या होगा, सिंपली 5। अब कुछ बच्चे बोलेंगे इंटीग्रल पार्ट तो सिंपली दिख ही रहा है ना सर, तो दिक्कत क्या है? दिक्कत बेटा ये बताने का ये था कि अगर मैं बोलूं कि माइनस वन पॉइंट टू का इंटीग्रल पार्ट बताइए आप, प्लस में तो ठीक था, नो प्रॉब्लम, माइनस वन पॉइंट टू का इंटीग्रल पार्ट बताइए, तो माइनस वन पॉइंट टू लाई करेगा मेरा टू और वन के बीच में, तो इसके लेफ्ट में क्या है माइनस टू, तो इसका इंटीग्रल पार्ट जो आएगा that is your minus two, not minus one. आई बात समझ में? ठीक है, आई बात समझ में कि नहीं, दैट्स इट, ठीक है। अब ऐसा क्यों होता है ये मैं नेक्स्ट स्टेप में बताऊंगा, ठीक है। So this is your greatest integer function, hope so चीजें क्लियर है, ठीक है। अब इसी के साथ साथ एक चीज और सीख लो, and that is your fractional part function. Fractional part function का क्या मतलब है वो देख लीजिए ध्यान से, ठीक है। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को हम बॉक्स के अंदर लिखते हैं, मीन जो स्क्वायर ब्रैकेट होती है हमारी उसके अंदर लिखते हैं, ठीक है। फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन को हम लिखते हैं करली ब्रैकेट के अंदर, means this is something like that, ऐसे कुछ लिखते हैं, ठीक है। इसका क्या मतलब है, सिमिलरली भाई जैसे मैंने बोला 1.2 का इंटीग्रल पार्ट क्या है 1, तो मैं आपसे अगर पूछता हूं कि 1.2 का फ्रैक्शनल पार्ट क्या है तो मेरा आंसर होगा 0.2। यस और नो? यस। मैं आपसे पूछता हूं 2.9998 का फ्रैक्शनल पार्ट क्या है तो मेरा आंसर होगा 0.9998। ये मेरा फ्रैक्शनल पार्ट है। फ्रैक्शन वाला पार्ट क्या है इंटीजर को छोड़ के, दैट्स योर आंसर। क्लियर यहां तक? ओके। तो ये पॉजिटिव नंबर है, कोई दिक्कत नहीं। इसका फ्रैक्शनल पार्ट मैं आपसे पूछूं 0.78, सिंपल, यस। अब वापस से फिर मैं यहीं आता हूं कि माइनस वन पॉइंट टू अगर मेरे पास ऐसे नंबर मिलेगा माइनस वन पॉइंट टू, इसका फ्रैक्शनल पार्ट क्या होगा? वन स्टेप फर्स्ट मेरे दिमाग में जो क्लिक करेगा सर पॉइंट टू, ठीक है। बट एक चीज ध्यान रखना, फ्रैक्शनल पार्ट किसी भी नंबर का कभी भी नेगेटिव नहीं होता, इट इज ऑलवेज पॉजिटिव। ये हमेशा क्या रहता है सर, पॉजिटिव रहता है, हमेशा क्या रहता है, पॉजिटिव रहता है। तो जैसे ही मैंने माइनस वन पॉइंट टू का इंटीग्रल पार्ट आपको क्या बताया था, माइनस का टू बताया था, ठीक है। तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट क्या होगा, जब भी नंबर क्या होगा नेगेटिव होगा तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट क्या होगा, one minus that fractional part means zero point two, it means this is equal to zero point eight. This is always positive. यही रीजन है कि इसका इंटीग्रल पार्ट माइनस टू लिखते हैं माइनस वन की बजाय, ठीक है। तो हमेशा लेफ्ट वाला नंबर मुझे लिखना है, सीधी सी बात यह है, ठीक है। इंटीग्रल पार्ट में लेफ्ट वाला नंबर लिखो, फ्रैक्शन में अगर पॉजिटिव है तो जो फ्रैक्शन दिख रहा है as it is your answer, but अगर क्या है नेगेटिव नंबर है तो जो फ्रैक्शनल पार्ट है उसको 1 में से सब्ट्रैक्ट कर देना आपको, ठीक है, क्योंकि इन जनरल हम क्या बोलते हैं कि कोई भी नंबर x जो होता है वो क्या होता है सर, उसका इंटीग्रल पार्ट प्लस उसका फ्रैक्शनल पार्ट होता है। यस और नो सर? बिल्कुल ऐसे ही होता है। जैसे मैंने लिखा है ये 1.2, 1.2 का मतलब क्या है सर, 1.2 का इंटीग्रल पार्ट यानी 1 और 1.2 का फ्रैक्शनल पार्ट यानी 0.2, इन दोनों को ऐड कीजिए, you get your 1.2। Clear, that's it, ठीक है। सिमिलरली इसका देखिए माइनस वन पॉइंट टू का इंटीग्रल पार्ट क्या है सर, माइनस टू, फ्रैक्शनल पार्ट क्या है सर, पॉइंट एट, दोनों को ऐड कीजिए तो माइनस का 2 प्लस का 0.8, you add them you get minus का 1.2। यस और नो? यस, दैट्स इट, ठीक है। तो ये चीजें याद रखें। तो मैं सिंपल लिख सकता हूं कि x is equal to integral part of x plus fractional part of x। चीजें यहां तक क्लियर? सो अब इसी रिलेशन को मैं ऐसे भी यूज कर सकता हूं कि कई बार फ्रैक्शनल पार्ट मुझे गिवन हो, x माइनस फ्रैक्शनल पार्ट है तो मैं उसको इंटीग्रल पार्ट लिख सकता हूं, x माइनस इंटीग्रल पार्ट अगर हो तो मैं उसको फ्रैक्शनल पार्ट भी लिख सकता हूं। That's it, clear? Hope so clear है। हटा दूं इसको भाई, ठीक है। तो this is about fractional part and integral. So अब देखिए क्वेश्चन नंबर 2 का first part, limit x tends to 1 integral part of x, ये मेरे से पूछा गया है, तो बताइए कैसे निकालेंगे। सो अगेन अगर मैं इसकी left hand और right hand limit की तरफ जाता हूं तो ध्यान से देखिए क्या होगा। प्रोसीजर बेटर रहेगा वही रखते हैं जो हम पहले कर रहे थे, मीन सब्स्टिट्यूशन वाला। सो अगर मैं इसकी left hand limit आपसे पूछूं तो क्या होगी sir, limit x tends to 1 negative fractional part x as it is. 1 negative मतलब मैं इसको सब्स्टिट्यूट करता हूं x is equal to 1 minus h, जहां पे h कहां जा रहा होगा सर, बहुत नेग्लिजिबल नंबर होगा, मतलब 0 की तरफ जा रहा होगा, simple. So now limit h tends to 0, ठीक है, and this is your limit, x की जगह रखूंगा सर मैं 1 माइनस एच। अब मुझे बताइए, पहले मुझे इसको सॉल्व करना है इंटीग्रल पार्ट को, तो 1 माइनस एच का क्या मतलब है सर, एच एक नेग्लिजिबल सा नंबर है, मीन 0.01 इस टाइप से कोई, ठीक है। 1 में से जैसे मैंने इसको माइनस करना है, 1 में से मैं इसको माइनस करूं तो क्या बचेगा सर, 0.99। तो अगर मैं नंबर लाइन की बात करता हूं तो सर यहाँ पे मेरे पास 0 है, यहाँ पे मेरे पास 1 है, और यहाँ कहीं होगा इन दोनों के बीच में 0.99। तो सर इस 0.99 का इंटीग्रल पार्ट क्या होगा सर, जस्ट लेफ्ट इंटीजर इसका, यानी क्या होगा 0, mean this is your 0। Clear? तो इस फंक्शन के लिए मेरी left hand limit क्या निकल के आई सर, 0। अब मैं बात करता हूं right hand limit की। अब मैं किसकी बात करता हूं, right hand limit की। So right hand limit is limit x tends to 1 positive हो जाएगा एंड इंटी sorry integral part of x is there. Again x को मैं लेता हूं 1 प्लस एच, सो अब लिमिट हो जाएगी limit h tends to 0, this is your 1 plus h. अब मुझे ये बताइए 1 प्लस एच का मतलब क्या है? अगेन मैं नंबर लाइन पे गया और मैंने देखा यहाँ 1 है सर, यहाँ 2 है, तो 1 प्लस मतलब 1 और 2 के बीच में कहीं होगा, तो 1 और 2 के बीच में लेफ्ट इंटीजर क्या है सर? 1, तो इट मीन्स इसका आंसर क्या होगा सर? 1। सो मेरी left hand limit क्या निकली? 0। right hand limit क्या निकली? 1। सो इसका मतलब मैं बोल सकता हूं कि left hand limit is not equal to right hand limit. इसका मतलब क्या है? इस फंक्शन की limit does not exist. That's it. Clear? That's it. ठीक है, अब एक और देखो इसी पे फ्रैक्शनल पार्ट पर इसी पे बेस्ड है क्वेश्चन नंबर 2। होप सो चीजें समझ में आई, क्लियर है, दैट्स इट। ठीक है, और सिंपली जैसे बोल रहा हूँ ना, ये बेसिक कॉन्सेप्ट सीखने का, जब धीरे धीरे प्रैक्टिस स्टार्ट हो जाएगी तो मैं इस फंक्शन को देख के बता दूंगा डायरेक्टली कि भाई x की वैल्यू जब 1 से छोटी होगी तो 0 और 1 के बीच में होगी, सीधी सी बात है, तो आंसर क्या होगा? 0। 1 से बड़ी होती है, 1 और 2 के बीच में होगी, आंसर क्या होगा? 1। सिंपल है। ठीक है, सो देखो इसी का सेकंड पार्ट देखो, मुझे क्या मिला limit x tends to 2 x minus integral part of x, ये मुझे क्या मिला। तो अब इस फंक्शन को मैं इसकी हेल्प से चेंज भी कर सकता हूं, ठीक है, यानी इसको अगर मैं इधर ले आऊं x minus integral part of x, तो मैं इसको लिख सकता हूं फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को मैं फ्रैक्शनल पार्ट में भी चेंज करके कर सकता हूं, डायरेक्टली भी कर सकता हूं, एज यूजुअल जैसे हम कर रहे थे। ठीक है, तो वो आपकी चॉइस के ऊपर है, जैसा आपका दिल करे कर सकते हो। ठीक है, तो अगर आपको डायरेक्टली करना है तो क्या करोगे, वही left hand limit निकालो पहले। So limit x tends to 2 negative x minus greatest integral part of x, the first thing. Now next क्या होगा सर, x इक्वल टू क्या लेंगे, 2 minus h, simply substitute the values. So limit, अब h कहाँ जाएगा सर, 0 को, x की जगह क्या रखोगे, 2 minus h mod of, sorry minus integral part of 2 minus h। यहाँ तक क्लियर? यस। इसको सॉल्व करते हैं, ये एज इट इज रहेगा। So limit h tends to 0, 2 minus h minus 2 minus h, अब नंबर हो गया 2 माइनस मतलब 2 से थोड़ा छोटा, मतलब किसके बीच में आ गया, 1 और 2 के बीच में, तो इसका आंसर क्या होगा सर, सिंपली 1। 2 माइनस 1 ये हो जाएगा सर मेरा 1 माइनस एच। अब लिमिट अप्लाई कर दीजिए, एच 0 को जा रहा है तो 1 माइनस 0 मीन्स ये जाएगा 1 को। Clear? That's your left hand limit. Similarly अगर मैं इसकी right hand limit निकालूं तो सर right hand limit ये निकाल दो डायरेक्टली, ठीक है। right hand limit में क्या होगा, दिस इज, ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, बाकी चीजें एज इट इज, ठीक है। अब ये 2 प्लस एच होगा तो ये कहाँ जाएगा सर, ये 2 और 3 के बीच में आ गया। 2 प्लस एच मतलब 2 और 3 के बीच में, तो इसका आंसर क्या होगा, 2। So this is your 2 plus h minus 2, this and this get cancel out. So h 0 को जा रहा है तो ये एच भी कहाँ जाएगा सर, 0 को, यानी right hand limit मेरी क्या आएगी सर, 0।
Right hand limit कहाँ जा रही है, जीरो को। left hand limit कहाँ जा रही है, वन को। That's it. इसका मतलब again limit does not exist, क्योंकि left hand limit जो है right hand limit के इक्वल नहीं है। Clear, that's it. So this is your second part हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। इस तरीके से करना है तो इसको मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ, this is your fractional part of x, ठीक है। तो हो सकता है मे बी आपको क्वेश्चन इस फॉर्म में भी दे दे कई बार कि भाई limit x tends to two fractional part of x, इसका आंसर बताइए क्या होगा, ठीक है। तो चलो इस तरीके से भी देख लेते हैं, आंसर याद रहेंगे, सेम आंसर आने हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, बट करने का तरीका बस चेंज हो जाएगा। देखिए आप, सो नाउ मैं निकालता हूँ limit x tends to negative, मतलब left hand limit, ठीक है। The function is as it is fractional part of x. इस क्वेश्चन को ऐसे ही पूछा जा सकता है, ऐसे ही पूछा जा सकता है। तो आप इसको ऐसे कन्वर्ट करके कर सकते हो, इसको ऐसे कन्वर्ट करके भी कर सकते हो, अगर आपको ये चीज़ें पता है तो। <clears throat> That's it. So now the same procedure, limit, sorry x को मैं बोलता हूँ this is your two minus h, so ये हो जाएगा मेरा limit h tends to zero fractional part of two minus h, ठीक है। बस आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, दैट्स इट। अदरवाइज आपको दिक्कत हो जाएगी अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है कि फ्रैक्शनल पार्ट क्या होता है, इंटीग्रल पार्ट क्या होता है, तब आपको दिक्कत है, अदरवाइज आपको दिक्कत नहीं होगी। सो, अब मुझे बताइए two point, sorry, two minus h है, इसका फ्रैक्शनल पार्ट क्या होगा? टू माइनस एच का क्या मतलब है? सिंपल सा देखो, यहां अगर टू है, टू माइनस एच का मतलब एक नेग्लिजिबल नंबर, मतलब यहां पे जो नंबर होगा वन पॉइंट नाइन नाइन समथिंग होगा, और ये पॉजिटिव है, और ये क्या है, पॉजिटिव है। तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट सिंपल से क्या दिख रहा है सर, अगर मैं वन पॉइंट नाइन नाइन का फ्रैक्शनल पार्ट आपको बोलता हूं तो मेरा आंसर सीधा सीधा होता है सर जीरो पॉइंट नाइन नाइन। ये सुनो सर, बिल्कुल यही होगा, ये सुनो। अब देखो इसी चीज को लिखने का एक दूसरा तरीका है मेरे पास, क्या कि क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, दिस इज जैसे वन पॉइंट नाइन नाइन लिखा मैंने, ठीक है, क्या मैं इसको वन माइनस जीरो पॉइंट वन की फॉर्म में भी लिख, जीरो पॉइंट जीरो वन लिख दूं, एच इट। क्या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, यस और नो? क्या वन में से मैं ऐसे लिख सकता हूं कि नहीं? बिल्कुल लिख सकते हैं, यस और नो? यस, ठीक है। तो अब यहां पे जो मेरी चीज गिवन है ना वो कुछ ऐसे ही गिवन है कि वन पॉइंट नाइन नाइन को इसने ऐसे लिखने के बजाय इसने लिख दिया टू माइनस, इसने लिखा टू माइनस जीरो पॉइंट जीरो वन, इसने इस चीज को ऐसे लिखा, ठीक है। तो इस बात से मुझे क्या समझ में आ रहा है कि सर ऐसे लिखा होता तो डायरेक्टली पॉइंट नाइन नाइन आंसर था, बट इसी बात को लिखने का तरीका क्या है, जो ये फ्रैक्शनल पार्ट है इसको वन में से माइनस कर दो बस। क्यों, क्यों कर रहा हूं ऐसा? क्योंकि मैंने आपको बताया फ्रैक्शनल पार्ट कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। तो जब भी आपको फ्रैक्शनल पार्ट नेगेटिव दिखता है, ठीक है, तो उसको वन में से माइनस कर देना, बस ये याद रख लो। So this simply become one minus this, और वी कैन से इसको मैं लिख सकता हूं limit h tends to zero one minus h simply. इसको क्या लिख सकता हूं, वन माइनस एच। लिमिट जाएगी तो ये कहाँ जाएगा सर, वन को। आई थिंक मेरा वन को ही जा रहा था left hand limit, yes और नो? यस, क्योंकि Clear option, that's it, right hand limit, ठीक है। मैं भी अगर आपको ये टफ लग रहा हो तो लास्ट मेथड करें, जरूरी नहीं है इससे करना, दैट्स इट, ठीक है। अब अगर मैं right hand limit की बात करता हूँ, ठीक है, so right hand limit again फटाफट कर लेते हैं। Limit x tends to 2 positive अगर मैं करूँगा, so this is your fraction part x, तो एक्स को क्या लिखेंगे हम, 2 प्लस एच लिखेंगे फिर से। So limit h tends to 0 and this become your 2 plus h. अब मुझे बताइए इसका आंसर क्या होगा, 2 प्लस एच का फ्रैक्शनल पार्ट में से पूछा गया। सर 2 प्लस एच का मतलब है दिस नंबर इज, मान लो यहाँ 2 है तो दिस इज 2.001 टाइप का नंबर है, इसका मतलब इसका फ्रैक्शनल पार्ट तो सीधा सीधा लिख रहे हैं सर 0.00 एच प्लस है ना, तो इसका मतलब इसका फ्रैक्शनल पार्ट क्या है सर, सिंपली एच है। डायरेक्टली लिमिट अप्लाई कर दो, limit h tends to 0 of h क्या होगी सर, 0, दैट्स इट, यही था, दैट्स इट, क्लियर। तो बस ये कॉन्सेप्ट थे जो आपको आने चाहिए, बस दैट्स इट। अब देखो इसके थर्ड पार्ट में सिर्फ इसने क्या बोला है, मुझे एक लिमिट निकालने के लिए बोला है। तो जैसे मैं बोल रहा था कि ये next step limit x tends to 1 positive, इसका मतलब क्या है, मुझे सिर्फ right hand limit निकालनी है इसकी। Of the function is greatest integer part of x minus 1 और plus, this is minus 1 and whole divide by x minus 1। तब मेरा काम और आसान हो गया। अब मुझे नहीं चेक करना कि लिमिट एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती, मुझे सिर्फ एक लिमिट निकालनी है और वो कौन सी, right hand limit. प्रोसीजर वही सेम रहेगा। क्या करोगे, एक्स को मैंने ले लिया 1 प्लस एच के इक्वल, ठीक है, where h tends to 0, h, h कहाँ जा रहा है, 0 की तरफ जा रहा है। So now limit h tends to 0, x की जगह क्या रखना है, 1 प्लस एच माइनस का 1 whole divide by 1 plus h minus का 1। This and this get cancel out, this and this get cancel out. ऊपर बचा मेरे पास integral part of h, h का इंटीग्रल पार्ट क्या होगा, एच क्या है भाई, एच एक पॉजिटिव नंबर है सर, एच एक पॉजिटिव नंबर है बट 0 के जस्ट नियर बाई है, मतलब ये कुछ कैसा है, 0.0001 इस टाइप का कोई नंबर है। तो भाई ये किस किस के बीच में आता है सर, ये 0 और 1 के बीच में आता है। तो इसका इंटीग्रल पार्ट क्या होगा, सीधी सी बात है सर, ये लिमिट मेरी h tends to 0 as it is sir, इसका मतलब ये 0 ही होगा, यस और नो, बिल्कुल। इसके लेफ्ट में क्या है 0, नीचे क्या है सर मेरे पास एच है, 0 बाई एच क्या होता है सर, 0, तो इसका मतलब इसकी right hand limit क्या आई, 0। That's your answer, clear, hope so clear है। So that's your third part of this one. हटा दूं, ठीक है, फोर्थ फिफ्थ खुद से ट्राई कर लेना, ठीक है। मैं सिक्स पार्ट करवाता हूँ। Limit x tends to one plus, ठीक है, फोर्थ और फिफ्थ पार्ट आप कर सकते हो आराम से। एक में मॉडुलस फंक्शन गिवन है नीचे, नो प्रॉब्लम, आप आराम से कर सकते हो। कोई प्रॉब्लम हो कमेंट सेक्शन में बता देना, no problem. So limit 1 plus and the function is root of x square minus 1 plus root of x minus 1 whole divided by we have root of x square minus 1. मुझे क्या निकालनी है सर? Right hand limit. तो अगेन वही काम करते हैं, x को मैंने लिख दिया 1 प्लस एच, जहाँ पे h कहाँ जा रहा है? 0 की तरफ। सो वही काम करते हैं, limit h tends to 0, substitute the values, root of x की जगह क्या रखना है सर? 1 प्लस एच, तो दिस इज योर 1 प्लस एच का होल स्क्वायर माइनस का 1 as it is plus root of 1 plus h minus 1 whole divide by simply नीचे रूट ऑफ 1 प्लस एच का होल स्क्वायर माइनस का 1। Solve it, a plus b का whole square 1 a square plus b square plus two a b और माइनस का 1 एज इट इज रूट। यहाँ तो सिंपली 1 से 1 कैंसिल आउट, क्या बचा? Root of h whole divided by नीचे sir 1 plus h square plus two h minus 1, इसका भी रूट एज इट इज। <clears throat> क्लियर? इस 1 से ये 1 कैंसिल आउट, इस 1 से ये 1 कैंसिल आउट। यहाँ तक मेरे हिसाब से किसी को कोई दिक्कत नहीं है। So limit h tends to 0 as it is very, कोई दिक्कत? <clears throat> अब ऊपर ध्यान से अगर मैं देखूं तो मेरे पास क्या बचा? Limit h tends to 0, ऊपर बचा मेरे पास सर एच स्क्वायर प्लस का टू एच और इस पूरे के ऊपर है सर रूट, और यहां से बचता है प्लस का रूट ऑफ एच। नीचे फिर से मेरे पास क्या है? Root of h square plus two h, sorry, clear. अब अगर मैं ध्यान से देखूं तो ये और ये वाली टर्म ऐसी है जहां से मैं एच को कॉमन ले सकता हूं रूट के अंदर। तो अगर मैं यहां एच को कॉमन लेता हूं तो ये एच इंटू क्या बन जाएगा? H plus two, yes और नो सर? बिल्कुल। और इस पूरे के ऊपर रहेगा मेरा रूट, यहां पे प्लस में रूट एच मेरा एज इट इज है, होल डिवाइड बाय नीचे से भी मैं वही काम कर सकता हूं तो ये ऐसे ही दिखेगा, यस और नो। यहां तक किसी को दिक्कत मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए। And the limit is h tends to 0 मेरी एज इट इज, कोई दिक्कत? अब ध्यान से देखो, रूट एच यहाँ है, रूट एच यहाँ है, इस रूट वाले टर्म को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ? Root of this into root of this, yes और नो? यस। इसका मतलब मैं इसको भी लिख सकता हूँ, यस और नो। अब रूट एच को ले लिया मैंने कॉमन, अब जब मैं रूट एच यहां से कॉमन लूंगा तो रूट एच आ जाएगा बाहर, यहां तो यही बचेगा और यहां बचेगा सिर्फ 1, और इस रूट एच से रूट एच हो जाएगा कैंसिल आउट। अब लिमिट अप्लाई कर दो, जहां जहां एच दिख रहा है जीरो रख दो, इसको जीरो रखोगे zero plus two is two, this become root of two plus का 1 और divide by this is zero plus two that is root two, so that's your answer. तो इस फंक्शन के लिए मेरी क्या आ गई? Right hand limit जो है root two plus one divide by root two होगी। That's it. So this is your question number six, sorry six part of question number 2। Clear?
चलो लास्ट पार्ट देख लेते हैं इसका, limit x tends to pi by 2 positive of sec x, option यही है, yes, sorry this is minus not plus, minus pi by 2, ठीक है। तो मुझे क्या निकालना है, प्लस मतलब right hand limit निकालनी है। एज यूजुअल वही काम करते हैं, x is equal to minus pi by 2, यहाँ कोई भी नंबर हो डजेंट मैटर, मुझे सिर्फ प्लस एच कर देना है। प्लस एच करते हैं मतलब मैं इसके राइट में मूव कर गया। So now limit h tends to क्या हो जाएगी सर, 0, और ये हो जाएगा sec minus pi by 2 plus का एच, यस नो, यस। अब आगे बढ़ते हैं। अब अगर मैं मान लो ये माइनस कॉमन ले लूँ एक मिनट के लिए, तो this become something like that, pi by 2 minus h, yes और नो, यस। अब सेक माइनस थीटा क्या होता है सर, सेक माइनस थीटा का मतलब है you are in the fourth quadrant, और फोर्थ में सेक क्या होता है, positive, means this is equal to sec theta, ठीक है। इसका मतलब ये सिंपली माइनस हट जाएगा और ये बन जाएगा मेरे ऐसे। अब sec 90 minus theta again property लगेगी, 90 माइनस थीटा मतलब you are in the first quadrant, first quadrant में सेक पॉजिटिव ही होता है, सब पॉजिटिव होता है। पाई बाई 2 क्या बोलते हैं, सेक को किसमें चेंज कर दो, कॉसेक में, तो limit h tends to 0, this become your cosec h, yes और नो, यस। अब मुझे बताइए h जब 0 की तरफ जाएगा यानी कॉसेक 0 की वैल्यू क्या होती है सर, कॉसेक 0 डिफाइन ही नहीं होता, क्या नहीं होता, डिफाइन ही नहीं होता, mean this goes to infinity, और वी कैन से बट ये 0 की तरफ जा रहा है तो मीन्स ये इन्फिनिटी यानी बहुत बड़े नंबर की तरफ जा रहा है। That's it, that's it, clear. Positive मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात कर रहे हो, एच पॉजिटिव है, mean this goes to infinity, that's your answer for this one, clear. और वैसे आप डायरेक्टली यहीं से भी बता सकते थे अगर आपको सेक का ग्राफ पता है, थोड़ी नॉलेज है ट्रिग्नोमेट्री के बारे में तो। सो ये मेरा था लास्ट पार्ट इसका, हटा दो। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं, उसके एक आधे पार्ट देखते हैं, चीज़ें ऐसी ही कुछ है, कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। हम्म। देखो फर्स्ट पार्ट आप कर सकते हो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन पे बेस्ड है, फर्स्ट सेकंड। क्वेश्चन नंबर 3 आप खुद से ट्राई कर सकते हो पूरा, ठीक है। सिर्फ फिफ्थ पार्ट देखो इसका, क्वेश्चन नंबर 3 के पहले चार पार्ट, पहले दो में ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है, बाद में मॉडुलस फंक्शन है। तो होप शो ये दोनों चीज़ें मैंने अच्छे से समझा दी आपको, तो आपका हो जाएगा। कोई भी डाउट हो एज यूजुअल कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में डाउट ग्रुप का लिंक मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लेना। मैं बात करता हूँ क्वेश्चन नंबर 3 के लास्ट पार्ट की, and that is your limit x tends to 2 root of 6 minus three x, I think, yes yes.
यही है, और just we have to find. So अब देखो, अगर आप पहले दो क्वेश्चंस की बात करोगे तो उसने एक, एक में right hand limit पूछी, एक में लेफ्ट पूछी है, और लास्ट के तीन क्वेश्चंस में उसने डायरेक्टली ऐसे लिखा हुआ है। ऐसे लिखने का मतलब फिर से मैं बोलता हूँ कि इसका लिखने का मतलब है मुझे left hand limit और right hand limit दोनों निकालनी है, और दोनों क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। ठीक, सॉरी, मुझे दोनों लिमिट निकालनी है। अगर वो इक्वल होगी और किसी एक सेम वैल्यू के इक्वल होगी, एग्जिस्ट कर रही होगी और सेम वैल्यू के इक्वल होगी, तो मीन्स लिमिट एग्जिस्ट करती है और वही मेरा आंसर होगा। अदरवाइज मैं बोलूंगा limit does not exist, simple सा। सो एज यूजुअल जैसे हम प्रोसीजर करते थे वैसे ही करते हैं। सो, सबसे पहले मैं left hand limit निकालता हूँ। ठीक है, left hand limit मतलब limit x tends to 2 negative 6 minus three x as it is. So x को क्या रखेंगे, 2 माइनस एच, थोड़ा जल्दी जल्दी कर लेते हैं। So limit h tends to 0 लिखूंगा मैं, and this become your 6 minus 3 into 2 minus h. Now solve it. 3 अंदर जाएगा, दिस बिकम माइनस का 6, 6 minus 6 and minus minus plus 3h, root as it is, limit h tends to 0। इससे कैंसिल आउट, जब h 0 को जाएगा 3h कहाँ जाएगा 0, और 0 का रूट क्या होता है 0, it means this goes to 0, यानी मेरी left hand limit क्या आई सर 0। अब right hand limit अगर मैं निकालूंगा यहीं से तो क्या होगा सर, सिंपल सा चेंज होगा, ये प्लस हो जाएगा, ये plus, sorry this is not plus, this is minus, this is original function, ये प्लस हो जाएगा तो ये भी प्लस होगा, तो अब ये मेरे पास आएगा माइनस का 3, समथिंग लाइक that. Clear? Yes. So अब ध्यान से देखो, limit h tends to 0 ही रहेगा, इससे ये कैंसिल आउट होगा ही होगा, this is minus root three h इससे। अब मुझे बताइए क्या होगा। ठीक है, बच्चों का आंसर ये होगा सर एच जीरो की तरफ जा रहा है तो अल्टीमेटली जीरो की तरफ ही जाएगा। यस और नो? यस। ठीक है, लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ एच क्या है सर, कुछ ना कुछ पॉजिटिव क्वांटिटी है, कुछ भी हो लेकिन पॉजिटिव है कि नहीं? जी सर है। तो माइनस थ्री को मैं कोई भी पॉजिटिव क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करूँ क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा कि नहीं रहेगा? यस। तो रूट के अंदर अगर मैं कोई नेगेटिव टर्म लिख दूं तो उसका आंसर क्या होता है सर, ये तो डिफाइन ही नहीं होता। ठीक है, मतलब ये तो डिफाइन ही नहीं है, नॉट डिफाइन। यस और नो? यस। ठीक है, इसका मतलब मेरी right hand limit तो एग्जिस्ट ही नहीं करती, left hand limit जीरो थी लेकिन right hand limit तो क्या करती, एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो इक्वल होने का सवाल तो तब पैदा होता है जब कुछ निकले, तो यहां से तो निकला ही नहीं। इसका मतलब मैं क्या बोलूंगा, इसकी limit does not exist. Again clear, सही ध्यान रखें जी जी। ठीक है, तो this is your fifth one, third का फिफ्थ पार्ट जो मैंने आपको करवाया, दैट्स इट। क्लियर, इस बात के लिए मैंने ये करवाया, बाकी के चार पार्ट आप आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। ठीक है, तो ये चीज़ें थोड़ी अपने दिमाग में रखें। हम जल्दबाजी में क्या करेंगे, आप जीरो रखोगे इसको जीरो लिख के आ जाओगे कि left and right hand limit दोनों जीरो है सर, इसका मतलब जीरो ही है, that's it, that's your answer, that's wrong.
ठीक है, तो जीरो, आप जीरो नहीं है ये एच, एच ये जीरो की तरफ जा रहा है, और कहाँ से जा रहा है, पॉजिटिव साइड से सर, एच की वैल्यू कुछ पॉजिटिव है, 0.01 टाइप से है, तो अल्टीमेटली दिस इज नेगेटिव। और कॉमन सेंस की अगर मैं बात करूँ ना, इस फंक्शन को ध्यान से देखो आप, ये डिफाइन कब कब होगा। अब मुझे पता है सिक्स माइनस थ्री एक्स जब ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होगा तब ये डिफाइन होगा। इसका मतलब थ्री एक्स उधर ले जाओ, सिक्स जब क्या होगा, greater than equal to three x होगा तब होगा। थ्री टू सिक्स मतलब क्या होना चाहिए, एक्स जो है वो टू से छोटा होना चाहिए तभी ये डिफाइन होगा, या टू होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने क्या बात कर दी, जब मैं बात करता हूँ इसकी right hand limit की तो मैं टू से बड़ी वैल्यूज की बात करता हूँ, तो ये इसके लिए डिफाइन ही नहीं है, डिफाइन नहीं है तो लिमिट कहाँ से एग्जिस्ट करेगी, आई बात समझ में, दैट्स इट। ठीक है, तो कुछ चीजें ध्यान रखने वाली होती है, ये अच्छे क्वेश्चंस होते हैं जो हमारे कॉन्सेप्ट खोल देते हैं। So now the next one is, जिस टाइप के क्वेश्चंस की मैं बात कर रहा था, question number 4 is evaluate the left hand limit and right hand limit of the following function at x equal to 1. The function is fx मुझे गिवन है 5x minus 4 when x is in between, if x is in between 0 and 1, ठीक है। एंड फिर इसने बोला है कि 4x square minus 3x, 4x square minus 3x, और यहाँ पे इक्वल टू का साइन लगाया है if x is greater than 1 but less than equal to 2। यही है भाई, yes. Does limit x tends to 1 f x exist? Simple सी बात है, मुझे क्या निकालना है, इस फंक्शन की लिमिट निकालनी है x टेंड्स टू 1 पे ऑफ एफ एक्स, मतलब मुझे इसकी left and right hand limit दोनों निकालनी है। ठीक है, तो देखो कैसे निकालोगे। So, अगर मैं बात करता हूँ left hand limit की, तो limit x, sorry x tends to कहाँ पे निकालनी है सर, 1 पे चेक करनी है मुझे, x tends to 1 negative मतलब left hand limit. सो मुझे बताइए जब x की वैल्यू 1 से छोटी होगी तो फंक्शन कौन सा होगा सर, ये it means this function is five x minus four. ये चीज़ें ध्यान रखें, जो मोड वाले में स्टार्टिंग में मैंने कॉन्सेप्ट बताया था, सेम कॉन्सेप्ट से आप इसको करना है। <clears throat> ठीक है, अब यहाँ पे कंबाइन नहीं कर सकते आप, वहाँ मेरे पास दोनों ऑप्शन थे बट यहाँ पे एक ही ऑप्शन है। ठीक है, दैट्स इट। अब यहाँ पे देखो इसको करने का तरीका, एक तो आप सेम सब्स्टिट्यूशन से भी कर सकते हो, लेकिन ये मुझे एक पॉलिनोमियल दिख रहा है तो मैं डायरेक्टली 1 रख के भी कर सकता हूँ। डायरेक्टली 1 रखोगे तो क्या मिलेगा, this is five minus four mean this is equal to 1। तो ये लिमिट कहाँ जाएगी सर, 1 की तरफ। जैसे हम पहले क्वेश्चंस करते थे इसको डायरेक्टली वैसे कर सकते हो, क्योंकि मेरा फंक्शन रीडिफाइन हो चुका है। अब ये 1 नेगेटिव की तरफ से जाएगा तो दिस इज द रेस्ट। ठीक है, और एज यूजुअल वैसे करना है तो मैं इसको x equal to one minus h लेके भी कर सकता हूँ। ठीक है भाई, तो वो आपकी चॉइस के ऊपर है, नो प्रॉब्लम, कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्वेश्चन पे, आंसर आपका वही रहेगा। ठीक है, होप सो क्लियर है। सो आगे बढ़े, नेक्स्ट right hand limit निकालोगे तो क्या होगा, limit x tends to 1 positive. अब 1 से बड़ा जब फंक्शन होगा तो वैल्यू क्या होगी sir, four x square minus three x. तो फंक्शन अब ये होगा, ये ध्यान रखना है बस, ठीक है। 1 रखोगे तो दिस बिकम 4 माइनस 3, मतलब ये भी क्या है 1। यानी मेरी left hand limit और right hand limit दोनों किसके इक्वल है सर, 1 के इक्वल है। यानी left hand limit is equal to right hand limit and this is equal to 1, means limit of this function is exist and the value of the limit is 1, that's it, ठीक है। तो एज यूजुअल अगर आप 1 माइनस एच करके करना चाहते हो, अगर आपको कंफ्यूजन है तो एज यूजुअल दिस और right hand limit को 1 प्लस एच लेके भी कर सकते हो, वो आपकी चॉइस के ऊपर है, दैट्स इट, डजेंट मैटर, वो आपकी चॉइस है, ठीक है। अब सिंपली मैं आपसे पूछूँ कि 2 पे इसकी लिमिट क्या होगी, ठीक है, 2 के लेफ्ट में तो ये डिफाइन है, बट 2 के राइट में एज यूजुअल जैसे लास्ट क्वेश्चन किया था उसमें डिफाइन ही नहीं है, तो एक लिमिट से सिर्फ मैं इसकी left hand limit बता सकता हूँ, right hand limit मैं इसकी नहीं निकाल सकता हूँ, ठीक है। सिमिलरली फॉर 0 मैं इसकी left hand limit नहीं निकाल सकता, बट right hand limit निकाल सकता हूँ, क्लियर। इसलिए कुछ क्वेश्चंस में सिंपली वो बोलता है कि इसकी left hand limit निकालो या right hand limit निकालो, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। So this is your question number 4, clear. इनको मैं डायरेक्टली सॉल्व कर सकता हूँ या फिर एज यूजुअल जैसे आप कर रहे थे वैसे कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। अब क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, find k show that limit x tends to 2 of f x exist. एक फंक्शन मुझे गिवन है सर एफ एक्स, और क्या गिवन है ये, two plus x, two x plus three sorry, if x की वैल्यू क्या होगी, लेस देन 2 होगी। जब एक्स की वैल्यू क्या होगी, लेस देन इक्वल टू 2, और जब एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन 2 होगी तो फंक्शन क्या है सर मेरे पास, this is your x plus three k, ये मुझे गिवन है, ठीक है। सो, मुझे क्या करना है, इस के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। Find k show that limit, limit x tends to 2 of this function f x क्या करती है भाई, एग्जिस्ट करती है। ये लिमिट क्या करती है, एग्जिस्ट करती है। इसका मतलब क्या है, सीधी बात है, लिमिट एग्जिस्ट कब करती है सर, जब मेरी left hand limit जो होती है वो इक्वल होती होती है right hand limit के। कॉन्सेप्ट क्लियर, बस निकाल लो दोनों चीजें। तो फर्स्ट मैं left hand limit निकालता हूँ इसकी एज यूजुअल जैसे हम पहले करते हैं। सो left hand limit का मतलब है limit x tends to 2 negative, जब x की वैल्यू 2 से छोटी होगी, जब x की वैल्यू 2 से छोटी होगी फंक्शन क्या होगा सर, ये होगा two x plus three, yes और नो, यस। तो डायरेक्टली निकाल सकता हूँ एज यूजुअल, तो 2 रखोगे 4 प्लस 3 मीन्स ये जाएगा मेरा 7 की तरफ, क्लियर। अब मैं निकालता हूँ right hand limit. So limit x tends to 2 positive, function क्या है सर, x प्लस थ्री के। सो एक्स जब 2 की तरफ जाएगा 2, तो this simply become 2 plus three k की तरफ जाएगा। अब मुझे बोला गया है कि ये लिमिट एग्जिस्ट करती है, लिमिट एग्जिस्ट करती है मतलब left hand right hand limit equal होनी चाहिए। इसका मतलब 2 प्लस थ्री के किसके इक्वल होना चाहिए सर, ये 7 के इक्वल होना चाहिए। इसका मतलब थ्री के किसके इक्वल होना चाहिए, seven minus two means five k, और के की वैल्यू क्या होनी चाहिए सर, फाइव बाई थ्री। जब के की वैल्यू फाइव बाई थ्री होगी तो ये लिमिट क्या करेगी, एग्जिस्ट करेगी। दैट्स वेरी सिंपल, Clear? That's it, that's your question number 5। ठीक है, 6 आप खुद से करेंगे, सेम एज इट इज, ऐसा ही क्वेश्चन है जैसा आपका क्वेश्चन नंबर 5 था। That's it. So the next is question number 7 देख सकते हैं, 7 भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ट्राई करना खुद से। लास्ट क्वेश्चन मैं करवाता हूँ क्वेश्चन नंबर 8, दैट्स इट। क्वेश्चन नंबर 7 में क्या दिया इसने, एक बार थोड़ा सा बता देता हूँ। इसने दो x plus half zero and two x ये दिया हुआ है, और इसने डिफाइन किया कि जब एक्स की वैल्यू ये क्या है, greater than, greater than half, x is equal to half, x is less than half. ठीक है, तो इसमें नई चीज़ क्या ऐड की, ये वाली, बट इसका मुझे नहीं चाहिए, मुझे मुझे ये चाहिए अगर मुझे हाफ लिमिट निकालनी है तो उसके राइट में क्या है, उसके लेफ्ट में क्या है, तो right hand limit यहाँ से निकलेगी, left hand limit यहाँ से निकलेगी, एज इट जैसे हमने क्वेश्चन किया वैसे ही करना है। ठीक है, तो इससे कंफ्यूज नहीं होना इसने क्या दिया है। ठीक है, ये मैटर नहीं करता कि इसने क्या बोला है कि x इक्वल टू हाफ पे क्या है, मुझे इसके लेफ्ट और राइट में देखना है सिर्फ, दैट्स इट। क्वेश्चन नंबर 8 में क्या फंक्शन गिवन है भाई, और क्या गिवन है, this is a x plus b if x is greater than 1 और three b x, three b x minus two x plus one, yes, if x is less than 1, if x is less than 1। और इसने क्या बोला है कि find a relation between A and B. ये जो ए दिख रहा है और बी दिख रहा है, इनके बीच में एक रिलेशन बनाना है मुझे, एक इक्वेशन बनानी है, show that limit, show that limit x tends to 1 of f x क्या करे, एग्जिस्ट करती है भाई, मतलब लिमिट एग्जिस्ट करती है। लिमिट एग्जिस्ट कब करती है, जब left hand limit equal to होती है right hand limit के, दैट्स इट, बस यही कॉन्सेप्ट लगाना है मुझे। तो left hand limit मतलब limit x tends to 1 negative, जब x की वैल्यू 1 नेगेटिव मतलब 1 से छोटी होगी तो मेरा फंक्शन क्या है ये, and this is three b x minus two x plus one. Directly लिख दूँ, डायरेक्टली ऐसे भी कह सकते हो कि no problem. Right hand limit निकालो, सो क्या होगा, limit x tends to 1 positive, the function is a x plus b. Now solve it. <clears throat> ये 1 की तरफ जाएगा तो ये कहाँ जाएगा सर, सिंपली थ्री बी की तरफ, ये 1 की तरफ तो माइनस का, sorry this is two a I think, not x, या this is two a not x, sorry, ठीक है, simply this is two a plus one as it is. 1 की तरफ जाएगा this simply become a plus b, यानी एक्स की जगह 1 रख दिया बस मैंने। तो अब सब टर्म्स को एक तरफ ले जाओ, दैट्स इट, ठीक है, तो इन सबको इधर ले आओ चाहे इस तरफ को इधर ले आओ, बट इन जनरली जैसे हम लिखते हैं ना एक्स वाई, तो पहले एक्स लिखते हैं, यूजुअली हम पहले ए लिखते हैं। ट्राई करो ए को पॉजिटिव करने का ताकि आपका आंसर मैच हो, ठीक है, वो स्टैंडर्ड फॉर्म में मिलेगा आपको। तो इन सबको उधर ले जाओ, जीरो एज इट इज रहेगा, ये ए प्लस बी मेरा एज इट इज है, थ्री बी उधर जाएगा तो माइनस का थ्री बी हो जाएगा, टू ए जाएगा तो प्लस का टू ए हो जाएगा, और ये हो जाएगा माइनस का one. So this a minus plus two a that is three a, minus का थ्री बी प्लस का बी दैट इज माइनस का टू बी, एंड माइनस का वन और इक्वल टू जीरो में इस तरफ लिख दूँ या इस तरफ लिख दूँ कोई फर्क नहीं पड़ता। That's your relation between a and b for which ये फंक्शन क्या होगा, इसकी लिमिट एग्जिस्ट करेगी कहाँ पे, एक्स इक्वल टू वन पे। That's it. So that's your question number 8 और the last question of limits. So limits का काम खत्म हुआ, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर हम पढ़ेंगे derivatives, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे लिमिट इंपॉर्टेंट है प्लस टू के लिए, वैसे ही मेरा derivative भी इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीज़ें आपका बेस रेडी कर रही है प्लस आगे हाईएस्ट स्टडी के लिए एक तरह से, तो ठीक है। तो इनको बेसिक्स से कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझें। कोई भी प्रॉब्लम हो एज यूजुअल कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में डाउट ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लें। अभी के लिए थैंक यू।